Hello friends, welcome back to my channel grooming aroma by Deepa. आज मैं एक और नई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। मुझे उम्मीद है आप सब जरूर इसे पसंद करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ rajma की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। एक बार मेरे बताए हुए प्रोसेस से बनाकर जरूर ट्राई कीजिएगा। rajma masala बनाने के लिए हम दो कप rajma को पाँच छः घंटे के लिए भिगोकर छोड़ देंगे। अब इसे कुकर में one spoon salt, half spoon हल्दी पाउडर, हाफ लीटर पानी डालकर तीन चार सीटी लगाकर पाँच छः मिनट के लिए फ्लेम को लो में कर कर इसे छोड़ देंगे। अब गैस ऑफ कर देंगे। अब कुकर को साइड कर कर रख देंगे। इस बीच हम rajma के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। गैस ऑन कर लेंगे। एक कढ़ाई में थ्री टू फोर स्पून घी या बटर डालेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन फोर्थ टी स्पून हींग, वन स्पून जीरा, दो लौंग, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी और दो तेजपत्र। अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। हल्का ब्राउन होने तक इसे भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ, इसे भी हल्का भून लेंगे। इस बीच हम दो प्याज, दो तीन ग्रीन चिल्ली का पेस्ट बना लेंगे। इस ऑनियन पेस्ट को अब हम कढ़ाई में डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से भून कर ब्राउन कर लेंगे। इस साइड हम ऑनियन पेस्ट को होने देंगे। अब दूसरे साइड गैस ऑन कर लेंगे और पाँच छः टमाटो को पानी डालकर बॉईल होने के लिए चढ़ा देंगे। बॉयल टमाटो का छिलका हटाकर इसका पेस्ट बनाकर रख लेंगे। किसी भी सब्जी का ग्रेवी को टेस्टी बनाने के लिए एक टिप्स याद रखें, ऑनियन पेस्ट को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह से भुनना जरूरी होता है। इससे किसी भी सब्जी में टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। ऑनियन पेस्ट को बहुत ही अच्छी तरह से भून लिए हैं। अब इसमें हम टमाटो पेस्ट ऐड करेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए चलाते हुए भून लेंगे। टमाटो बॉईल कर देने से उसमें जो एक खट्टापन होता है वो कम हो जाती है। इससे सब्जी की टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। ये अब ड्राई हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन स्पून हल्दी पाउडर, नमक according to your taste, one spoon kitchen king, one fourth teaspoon garam masala powder और हाफ स्पून कसूरी मेथी।
अब यह मसाला बहुत ही अच्छी तरह से तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे बॉईल किया हुआ राजमा। अब इस मसाले में राजमा को चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। राजमा में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होती है, इसलिए हम इसे रेगुलर डाइट में शामिल कर सकते हैं। अब राजमा मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे हाफ लीटर के करीब पानी। पानी डाल लेने के बाद इसे अब हम तीन चार मिनट के लिए लीड कवर कर कर छोड़ देंगे, जिससे कि मसाला अच्छी तरह से पूरा ऑब्जर्व हो जाए। rajma masala को और भी टेस्टी बनाने के लिए इसमें अब हम लगाएंगे तड़का। यहाँ पे हम लेंगे वन स्पून बटर, काश्मीरी मिर्च वन स्पून, सूखा लाल मिर्च और तीन चार ग्रीन चिल्ली। एक दो ग्रीन चिल्ली को हम बारीक काट कर ले लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे ऊपर से one spoon fresh cream, only for garnishing. अब इस छौंक को हम rajma masala में डाल देंगे। आप इस तरह से rajma masala बनाकर किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, रोटी, पराठा, चावल या फिर जीरा राइस। तो लीजिए, हमारा टेस्टी टेस्टी rajma masala बनकर तैयार है। एक बार आप भी इस तरह से बनाकर देखिए, आपको बार बार इसी तरह से बनाने को मन करेगा। मैं अपने चैनल में जो भी रेसिपी शेयर करती हूँ वो बिल्कुल नई और यूनिक रेसिपी होती है। तो please subscribe my YouTube channel grooming aroma by Deepa और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching my video. Please like and share करना ना भूलें। बाय बाय, फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।